हेलो गाईस, मीनू के किच्चन में आप सभी का स्वागत है आज मैं अपने शत्त के उपर जो हमने बूटे उगाएं हैं उसको दिखा रही हूँ आपको आप देख लो हमने क्या क्या उगाया है देखो गाईस यह है कड़ी पत्ता हमने उगाया है पहले मैंने वीडियो डाली थी बहुत सारा हमारे गर में कड़ी पत्ता था बहुत सारी बढ़ी टानी थी बहुत सूख गई अब हमने निया उगाया है यह हो गया महीना को हमने उगाया है इसको अब देखो कड़ी पत्ता कितना अच्छा हो गया है यह नीम्बू का बुट्टा देखो नीम्बू उगरे हैं अभी साथ आठ दस उगरे हैं यह बुट्टे नीम्बू कितने सारे जे भी नीम्बू का बुट्टा है जे गुलाव का बुट्टा है जे मनी प्लांट है देखो मनी प्लांट उगरा है बहुत सारा था हमारे सारे यह देखो ब्हेंगन की बैंगन को बाता है यह दीक हुदा बूथ देखो दो बूटे गाये हैं हमने बैंगनों के और इसकी हम शाम को सबजी बनाएंगे फिर मैं वीडियो में डालूंगी सबजी देखो साथ आठ बैंगन उग गए हैं जे देखो जे देखो गाइस जे देखो जे ऐलो वेरा का बूटा उग गया है हमने जे देखो सारी ऐलो वेरा है जे पदीना है अभी उग गेगा हरी मर्चों के बूटे तो उग गए हैं पर अभी हरी मर्च बूटों में से निकली नहीं है देखो कितने बड़े बड़े बूटे हैं अभी हरी मर्च आई नहीं है बूटों में देखो जे सबी हरी मर्च के बूटे हैं ये तोसी माता उगाई है हमने अभी इसको स्वारिंगी में चुनी बगएर डालूँगी और मोल की तंद बनूँगी इसको थोड़ा सा सजाओंगी तुरसी को में अभी बाद में सजाओंगी जे गुलाव के बूटे हैं अभी फूल उग नहीं दें पहले तो बहुत सारे थे इसमें बूट्टेओं के बीच गुलाव की बहुत सारे फूल उपते थे परसाथ के कारणा भी बूटे फूल उगे नहीं है इसे देखोगा इस देखो कतने साथ गमले हैं अभी बरसाथ का मोसम बन रहा है बदल बन चुके हैं अभी बदल गर्ज रहा है मी तो आएगा ही देखो अभी भी सूरज निकला हो है कभी दूपाती है कभी बदल बन जाता है देखो मी आता है के नहीं दो दिन पहले तो बहुत मी आया हुआ था बहुत ज़्यादा बारिश होई थी जो हमने गमलों में बैंगन उगाए थे आज हमने तोड़ ये हैं सबजी बनाने के लिए आज मैं आलू बैंगन की सबजी बनाऊंगी इसलिए मैंने ये बैंगन तोड़े हैं और भी थे बेंगन वो थोड़े से शोटे शोटे थे अभी अच्छी तरह से उग गए नहीं है यह अच्छी तरह से उग गए थे इसलिए मैंने यह उतार लिए है